हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। सो, आज जो हम राशि करने जा रहे हैं यही CANCER राशि वालों के लिए हम देखेंगे। KARK RASHI वाले जो नो कांटेक्ट में हैं और जिनकी लव लाइफ में पंगे लगे हुए हैं, <laughs> देखेंगे उनके नेक्स्ट ट्वेल्व डेज कैसे रहने वाले हैं। ये मून साइन पर आधारित है, आप चाहे तो राइजिंग या डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से भी देख सकते हैं, ये आपकी कम्प्लीटली आपकी चॉइस है। और उसके अलावा ध्यान रखना नेक्स्ट ट्वेल्व डेज है ये। नेक्स्ट ट्वेल्व डेज इसलिए क्योंकि टोटल बारह राशियाँ होती हैं, जब तक आपका नंबर आए तब तक टोटल बारह दिन हो जाएंगे, ठीक है। इसीलिए टोटल बारह दिन के अनुसार, ठीक बारह दिन के बाद दोबारा इसी जो लाइक बोलते हैं ना राशि, उस राशि को वापस से बनाएंगे उस नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट ट्वेल्व डेज़ के लिए, ठीक है। I hope uh, मैं क्लियर हूँ आपको समझाने में। चलिए देखते हैं अगले बारह दिन आपकी लव लाइफ में क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है। KARK RASHI वालों की लव लाइफ में अगले बारह दिन क्या होने वाला है, यूनिवर्स मुझे गाइड करें। Five of wands, queen of cups, three of swords, three of wands, seven of cups. Okay, bottom of the deck, king of wands. Okay, universe five of wands की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। पास्ट में, रिसेंट पास्ट में आप दोनों के बीच में किसी तरीके का मनमुटाव या आर्ग्यूमेंट दिखाई दे रही है। कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि आपके पार्टनर और आपके बीच में काफ़ी कॉम्पिटिटिव एनर्जी आ चुकी है, यानी कि मैं भी नहीं झुकूंगा, मैं भी नहीं झुकूंगी, तुझे अपनी गलती माननी पड़ेगी, तुझे अपनी गलती माननी पड़ेगी, ये वाली एनर्जी ज़्यादा हो सकती है। क्योंकि पास्ट कुछ टाइम से ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप दोनों के बीच में आप लोग काफ़ी डिफेंसिव हो गए हो, एक दूसरे से ही क्लैश करने लगे हो, यानी से एक दूसरे से ही चिढ़ने लगे हो, एक दूसरे से ही नाराज़ रहने लगे हो। अब ये नाराज़गी किसी भी रीज़न से हो सकती है। हो सकता है कि आपके पार्टनर आपके लिए क्यों स्टैंड नहीं ले रहे, कोई पॉजिटिव साइन क्यों नहीं दे रहे, या कोई भी चीज़ ठीक क्यों नहीं कर रहे, इसके कारण आपका मन ख़राब हो रहा है। Because मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा आर्ग्यूमेंटिव चीज़ें हो चुकी हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों एक दूसरे को डिफेंस कर रहे हैं। यहाँ पे वो पोजीशन है जहाँ पर आप दोनों एक दूसरे को डिफेंसिव हो गए हो। यानी कि डिफेंसिव होने का मतलब ये नहीं कि कॉन्टैक्ट कर रहे हो, एक दूसरे से लड़ाइयाँ कर रहे हो। ऐसा भी हो सकता है कि आप दोनों ने एक दूसरे के साथ कोल्ड वॉर शुरू कर दी है। वो आपको स्टेटस दिखा के चढ़ाते हैं, आप उनको स्टेटस दिखा के चढ़ाते हैं, वो आपको अनब्लॉक ब्लॉक करते रहते हैं, आप उनको अनब्लॉक ब्लॉक करते रहते हो। यहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है रिसेंट पास्ट यानी कि नज़दीकी पास्ट में ऐसा दिख रहा है कि आप दोनों के बीच में चीज़ें कुछ भी बनाने की कोशिश की जाए, हर बार चीज़ें बिगड़ ही रही थी। कोशिश करके भी आप दोनों कहीं ना कहीं किसी तरीके के मैस और रायते में पड़े हो, और हो सकता है कि इसमें बहुत लोगों का इन्वॉल्वमेंट हो, लेकिन यहाँ पर जो मुझे मेन प्रॉब्लम दिख रही है वो ये है कि आप दोनों ही एक दूसरे को अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे हो, दोनों में मैच्योरिटी नहीं आ रही है, दोनों ही एक दूसरे को इसलिए जाने अनजाने में क्लैश कर रहे हो। क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। पास्ट के काफ़ी बुरे एक्सपीरियंसेस के बाद आप इस वक्त सेल्फ लव प्रैक्टिस करते हुए दिखाई दे रहे हो। KARK RASHI वाले जो हैं मुझे काफ़ी हद तक ऐसा दिखाई दे रहा है खुद को चेंज करने के लिए, खुद को हील करने की कोशिश कर रहे हैं, because past में आपने काफ़ी पेनफुल एनर्जी का सामना किया है। आपको नहीं एक्सपेक्टेड था कि पार्टनर इस तरह बिहेव करेंगे या उनकी एनर्जीज में किसी तरीके के शिफ्ट आपने एक्सपेक्ट नहीं किए थे। तो अब आप अपनी हीलिंग पे इस वक्त फोकस कर रहे हो। करंट एनर्जी पे आप बहुत पॉजिटिव, अपने आप की केयर करते हुए, हो सकता है सलून जा रहे हो, हो सकता है वो जिम कर रहे हो, बट अपने आप को बहुत चेंज कर रहे हो। आप बहुत ज़्यादा इंट्यूटिव भी हो गए हो इन दिनों, ऐसी भी एनर्जी है। क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। मानो ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप अपने जीवन में कुछ बदले ना बदले, आप अपने आप को बदलने के लिए रेडी हो। आप अपनी सेल्फ वर्थ पहचान गए हो और आपको लग रहा है कि ठीक है, कुछ चीज़ ठीक होती है तो ठीक करें, नहीं तो फिर नहीं हो रहा है तो जाने दो, भगवान की जैसी मर्जी। आप उसको लेकर पुश नहीं कर रहे हो कि भाई अभी करो अभी करो, ये मेरे हिसाब से करो, इस तरीके की एनर्जी नहीं है जहाँ पर आप जो है अपनी लाइफ में सामने वाले को लाइक बोलते हैं ना कि एक होता है ना कि वेटिंग पीरियड से आप निकले हो, आप वेटिंग पीरियड में नहीं हो। आप ऐसे नहीं लग रहा है कि परेशान हो रहे हो, अपसेट हो रहे हो, अरे कब आएगा कब आएगा। करंट की एनर्जी में आप बहुत कॉन्फिडेंट हो और आपके अंदर एक वो एनर्जी है जहाँ पर आप बोल रहे हो कि चलो जो होगा देखा जाएगा। आपको क्योंकि लग रहा है कि आपके पार्टनर को अब खुद होकर ऑफर देना चाहिए, खुद होकर सब कुछ ठीक करना चाहिए, आपको जो करना था आप कर चुके हो, इसीलिए आप हो सकता है कि मैनिफेस्ट कर रहे हो या हो सकता है अपने गोल्स पे बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हो। थ्री ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। कमिंग फ्यूचर में मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है आपका किसी बात पर मन दुख सकता है, किसी बात पर मन इन द सेंस कोई बात आपके पार्टनर की आपका दिल दुखा सकती है। थ्री ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। यस, कमिंग फ्यूचर में ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप काफ़ी हद तक थर्ड पार्टी या किसी तीसरे व्यक्ति से परेशान हो सकते हैं। आपको ये लग सकता है कि या तो आपके पार्टनर की प्रायोरिटीज़ बदल गई हैं, वो दूसरी जगह ज़्यादा ध्यान देने लगे हैं, बहुत ज़्यादा ऑक्यूपाइड रहते हैं, एक्सक्यूजेस देते हैं, बहाने देते हैं और आपको टाइम नहीं दे रहे हैं। या ऐसा हो सकता है कि आप इस बात से मन दुखा सकते हैं कि यार हर बार जो भी होता है आप ही के साथ गलत क्यों होता है, इनजस्टिस आप ही के साथ क्यों होता है। आपको ऐसा लग सकता है कि आपके पार्टनर जो है आपके बिना भी मज़े में चल रहे हैं, खुश हैं और उनको आपकी पड़ी नहीं है, और वो अगर करते या उनकी इच्छा होती तो वो आपको कुछ एक्सप्रेस करते, कोई ऑफर देते, वो इतना टाइम कैसे लगा सकते हैं। और काफ़ी हद तक हो सकता है कि उनका कोई स्टेटस या थर्ड पार्टी का कोई स्टेटस वगैरह या कोई बिहेवियर आपको बहुत अपसेट करेगा और इस बात से आप बहुत डिस्टर्ब होती हुई दिख रही हैं। थ्री ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करें यूनिवर्स। ऑब्स्टेकल में मुझे ऐसा दिख रहा है कि दोनों ना एक दूसरे से प्यार करते हो, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आप दोनों के बीच में एक तो तीसरा पर्सन काफ़ी ज़्यादा एक हैवी पोजीशन पे है और जिन लोगों के लिए थर्ड पार्टी नहीं है ना, उनके लिए मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि जाने अनजाने ना आप लोग दोनों अपने अपने एक दूसरे से ना बोलते हैं ना कनेक्ट होने से कनेक्ट होने की जगह भटक रहे हो। मतलब ऐसा हो रहा है कि या तो आप बहुत सोशलाइज करने लगे हो या दोस्त आपके आके इन्फ्लुएंस कर रहे हैं कि हाँ तू मत बात करना, उसकी अकल ठिकाने आएगी, या उनके दोस्त ऐसा कर रहे हैं जिससे आप दोनों के बीच में बहुत प्रॉब्लम आ रही है, बहुत ज़्यादा। क्योंकि ऑब्स्टेकल में दिख रहा है कि कठिनाइयों में दिख रहा है कि कोई और है जो आप दोनों के बीच में बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है। सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। आउटकम में मुझे मिला है कि आपके पार्टनर थोड़े से डिस्ट्रैक्टेड हो सकते हैं और आप अपने जीवन में अपने दूसरी अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ ध्यान देना शुरू करेंगे। सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। अब ये जो सिंगल्स हैं या शादी वादी के लिए देख रहे हैं, हो सकता है कि आप जो हैं, आपको ऐसा लग सकता है कि यार मेरे रिलेशनशिप में सब कुछ बहुत स्लो हो रहा है, कुछ भी चीज़ बन ही नहीं रही है, बजाय ठीक होने के हमेशा आप जो है हार ही रहे हैं और सामने वाला जीत ही रहा है। आपके सामने लोग जो है हमेशा जो गलत कर रहे हैं वो भी जीत ही रहे हैं। वो वाली एनर्जी मुझे आउटकम में दिखी है जिससे आप हर्ट हो रहे हो और बहुत ज़्यादा चीज़ें स्लो हो रही हैं आपके पार्टनर के साथ। आपकी सिचुएशन काफ़ी स्लो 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 चल रही है, कछुए जैसे, जिससे आप अपसेट हो रहे हो और उसके कारण आप अपनी ज़िंदगी के दूसरे गोल्स और दूसरे मोटिव्स पे ध्यान देने की कोशिश कर रहे हो। और कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है तो शादी वादी के लिए देख रहे हैं वो दूसरे प्रपोजल्स को देखना शुरू करेंगे, क्योंकि आपको ये लग सकता है कि आपके पार्टनर जो हैं आपके लिए सीरियस ज़रूर है लेकिन वो कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं, वो एक ही जगह बैठ जाते हैं। किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। आपके पार्टनर के अपने एक्सक्यूजेस, बहाने और उनके बिहेवियर में बहुत ज़्यादा चेंजेस आप देख देख के अपसेट होते हुए नजर आ रहे हो। ऐसा दिखाई दे रहा है मानो आप इस बात से परेशान हो चुके हो कि यार ये तो सुधरते ही नहीं और अपना ही दिल दुखा देते हैं। नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। यस, आपको लग सकता है कि आपके पार्टनर काफ़ी पॉलिटिकल है और कोई स्टैंड नहीं ले रहे, कोई एक्शन नहीं ले रहे और इससे आप हर्ट हो रहे हो। Cancer, Scorpio, Pisces, Libra, Aquarius, Gemini और लियो, एरिस, लियो, साजिटेरियस, ये आपके पार्टनर की साइंस मुझे दिख रही हैं। काफ़ी स्ट्रांगली आपके पार्टनर का बर्थ नंबर जो हाईलाइटेड नंबर मुझे मिला है वो टू दिखा है, ठीक है। हो सकता है टू नंबर के आपके पार्टनर का बर्थ साइन हो सकता है, मतलब बर्थ नंबर हो सकता है। यूनिवर्स मुझे क्लैरिफाई करें इनके पार्टनर की फीलिंग नेक्स्ट ट्वेल्व डेज क्या रहेगी। CANCER राशि वालों के पार्टनर की फीलिंग, KARK RASHI वालों के पार्टनर की फीलिंग अगले बारह दिन क्या रहेगी। Queen of wands, strength, three of cups, seven of pentacles, king of pentacles. आपके पार्टनर को लग सकता है कि आप जो है काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेटिव हो गए हो, मतलब आप ट्रस्टवर्दी नहीं रहे। आप पहले ना दिल से चलते थे और आप कभी इनके साथ षड्यंत्र नहीं करते थे, बट अब इनको ऐसा लगने लगेगा कि भाई आप जैसे कि उनके साथ खेल खेल रहे हो किसी तरीके का, आप उनको अपने कंट्रोल में लेने की कोशिश कर रहे हो, आप उनके ऊपर अथॉरिटेटिव हो रहे हो, वो वाली एनर्जी है जहाँ पे आपको ये देख के वो सोच रहे हैं कि यार ये बहुत स्ट्रांग भी हो गए हैं, ये बहुत बदल भी गए हैं, लेकिन अब ये काफ़ी कंट्रोलिंग नेचर के, या मेरे हिसाब से चीज़ें चले, या मैं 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 बहुत कर रहे हैं, वो वाली एक एनर्जी आपके पार्टनर को महसूस हो सकती है। आपके पार्टनर को ये लग सकता है कि आपके जीवन में बहुत दूसरे लोग महत्व रखते हैं, लेकिन उनका कोई महत्व और उनका कोई अक्स आपके आपके लिए मायने नहीं रखता, आप उनको प्रायोरिटी में नहीं रखते, आप उनको हर्ट कर रहे हो और उनको ये लग सकता है कि आप हमेशा सिर्फ अपने बारे में ज़्यादा सोच रहे हो, आपको क्या चाहिए वो इम्पॉर्टेंट है, या आप और इनको क्या चाहिए वो इम्पॉर्टेंट है, बट आप आजू बाजू के दूसरे लोगों के बारे में ज़्यादा सोचते नहीं हो, मतलब प्रजा के बारे में कम सोचते हो, आपस के दोनों के बारे में ज़्यादा सोचते हो जो इनको परेशान कर रहा है। आपके पार्टनर आपकी तरफ सीरियस ज़रूर होना चाहते हैं, ये डेफिनेटली कोई ऑफर देना चाहते हैं या आपको पैम्पर करना चाहते हैं, like a queen like a king आपको रखना चाहते हैं। पर प्रॉब्लम ये है कि आपके पार्टनर को ये लग रहा है कि अगर वो खुद होकर चीज़ें करेंगे ठीक, तो आप फिर से चीज़ें फिर ख़राब करने के खतरे में हो, मतलब उनको लग रहा है कि आप बिगाड़ दोगे, फिर से कुछ ना कुछ बिगाड़ दोगे, इसके चक्कर में वो खुद होके आते हुए नहीं दिख रहे। हालांकि स्टॉक बहुत करेंगे। यूनिवर्स मुझे बताएं नेक्स्ट एक्शंस नेक्स्ट ट्वेल्व डेज में CANCER राशि वालों के पार्टनर के नेक्स्ट एक्शंस क्या होंगे।
Page of cups, ten of cups, two of wands. Okay, आपके पार्टनर कोई नेक्स्ट एक्शन फिलहाल नेक्स्ट ट्वेल्व डेज में नहीं लेंगे। अगर आप इनसे किसी तरीके का एक्शन एक्सपेक्ट कर रहे हो कि ये कोई हिम्मत दिखाकर आपके लिए अचानक से आवाज़ उठाएं और लोगों से लड़े कि देखो यार वो मेरी बंदी है या मेरा बंदा है, तुम गलत हो, तो ये थोड़ा सा मुझे मुश्किल दिखाई दे रहा है। ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर आप जहाँ पे भी हैं इस वक्त वो अपने जोन में, उस एरिया में हैप्पी हैं, वो अपनी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं बिजी हैं, ऑक्यूपाइड हैं, गेट टुगेदर और काफ़ी ज़्यादा सेल्फ, लोग बोलते हैं ना सेल्फ, अपने आप में ही इन्वॉल्व हो चुके हैं। कहीं ना कहीं येस उनको लग रहा है कि यार मुझे जाना है, सॉरी भी फील कर रहे हैं, किसी तरीके का गिल्ट या किसी बात को नहीं बोलने का दुख इनको हो रहा है कि यार ये बात ना मुझे नहीं बोलनी चाहिए थी इसको, वहाँ मैंने गलती करी है, यही मेरे को नहीं करना चाहिए था। और मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि पॉसिबिलिटी है कुछ लोगों के लिए कि रिसेंट पास्ट में आपके पार्टनर आए थे और उस बात का रिग्रेट हो गया इनको कि मेरे को नहीं जाना चाहिए था, ना मैं जाता ना ये क्लैश होता। ये वाली एनर्जी भी उनके अंदर हो, आई, आई हो सकती है। ये कुछ लोगों के लिए जिनके पार्टनर अभी कुछ टाइम पहले आए थे। और आपके पार्टनर इस वक्त फ्यूचर को लेकर बहुत स्ट्रेस रहेंगे और ऐसा लगेगा कि जैसे कहीं ना कहीं वो कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, जिसके कारण कोई एक्शन ये नेक्स्ट ट्वेल्व डेज़ में मुझे मुश्किल दिखाई दे रहा है। मुझे ऐसा दिख रहा है नेक्स्ट ट्वेल्व डेज़ में आप इनसे ज़्यादा अपेक्षा नहीं करें और समय आप लोग दोनों का इस तरीके का चल रहा है ना जिसके कारण आप कुछ अच्छा सोच रहे हो तो ये कुछ उल्टा ही कर दे रहे हैं। और उसमें कैसा होता है ना, कभी कभी नक्षत्र खेलते हैं आपके साथ और कुछ नहीं। समय किसका बलवान है वो मायने रखता है, ठीक है। समय बलवान है इस वक्त, तो इस वक्त क्या हो रहा है ना कि उनका ज़्यादा समय हावी होने के ऊपर वो अकड़ में हैं और कई बार हो सकता है कि आप दोनों के बीच का मनमुटाव का कारण आप दोनों ही हो, क्योंकि मुझे मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत दिखी है। ऐसा दिख रहा है कि तीसरे लोग इंजॉय करते हैं और आप दोनों आपस में ही जो है ठसे रहते हो एक दूसरे से, तो वो एक प्रॉब्लम भी मुझे दिखी है। तो हो सकता है आप दोनों ही इस क्लैश के कहीं ना कहीं जो बोलते हैं ना जिम्मेदार हो। लेकिन दिक्कत ये है कि अभी आपके पार्टनर जो है रेडी नहीं है कि वो कोई डिसीजन ले और वो बोले चलो मेरे को एक्शन लेना है। मे बी इन फ्यूचर वो रेडी हो जाए, ठीक है। अगर कनेक्शन स्ट्रांग है तो ये याद रखना हमेशा के लिए विदाउट फेल आपके पार्टनर आते ज़रूर हैं, हंड्रेड परसेंट वो वापस आते हैं, हंड्रेड परसेंट वो कोई एक्शन लेते हैं, बट एज ऑफ now आपके पार्टनर इसके लिए रेडी नहीं है, वो अभी तक कोई डिसीजन नहीं ले पाए हैं जिसके कारण वो आपके पास आते हुए नहीं दिख रहे हैं। यूनिवर्स मुझे बताएं क्या एडवाइस देंगे नेक्स्ट ट्वेल्व डेज़ के लिए CANCER राशि वालों के लिए, उनकी लव लाइफ में क्या एडवाइस देना पसंद करेंगे, यूनिवर्स गाइड करें। ओके, स्पेशली हो सकता है कि आपको जो है आजकल ट्रिपल टू का साइन ज़्यादा दिख रहा है, क्योंकि मुझे टू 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 बहुत दिखा है बार बार, आपकी रीडिंग में टू बार बार क्लैश हुआ है। तो या तो ट्वेंटी टू आपके पार्टनर का birthdate है या टू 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 आपको बहुत दिख रहा है, इसलिए भी हो सकता है। सो बेसिकली यूनिवर्स आपको एडवाइस कह रहा है कि जो तेरा है वो तुझे ज़रूर मिलेगा, तुझे इस बात पे विश्वास रखने की ज़रूरत है, ठीक है। ये उनके एग्जैक्ट वर्ड्स हैं, जो तेरा है वो तुझे ही मिलना है, तुझे बस इस बात का विश्वास रखना है कि वो चीज़ तेरी है, तेरे ही पास आनी है, ठीक है। जब आपका विश्वास बुलंद होगा, जब आपका फेथ, आपके अंदर का पावर बुलंद होगा, डेफिनेटली जंग आप ही जीतेंगे, आपकी ज़िंदगी में आपको विक्ट्री ज़रूर मिलेगी। यूनिवर्स मुझे बता दें इस रिलेशनशिप का अब फ्यूचर आउटकम क्या होगा, ओवरऑल फ्यूचर आउटकम बता दें CANCER राशि वालों के लिए।
Yes, wheel of fortune, समय बदलेगा, समय पावरफुल है। अभी कैसा है ना, आने वाला समय में भी हो सकता है आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड है या टफ है, बट ये कब तक, बोलते हैं ना सौ सोनार की एक लोहार की, तो लोहार का भी टाइम आता ही है, अभी सोनार की चलने दो, ठीक है। इस बात से अपसेट मत हो जाओ, ध्यान रखना, ईगो मत रखो, जितना हो सके पोलाइट और एकदम नम्रता से बिहेव करना। जब हम अपनी ईगो को हैवी कर देते हैं ना कि नहीं हमारे हिसाब से ही चलो, हम क्या बोलते हैं वो इंपॉर्टेंट है, तो हमारा रिलेशनशिप कभी भी एक म्यूचुअल बोलते हैं ना लव के हिसाब से नहीं टिक पाता। हम लोग कहीं ना कहीं अपना प्यार खो बैठते हैं, इसलिए पोलाइट रहना ज़रूरी है। अगर आप दोनों में दोबारा से चीज़ें बेहतर होती है तो आपको एक्सेप्टेंस के लिए रेडी रहना है, पोलाइट रहना है, गिविंग नेचर रखना है और सामने वाले से बहुत अच्छे से पेश आना है, ठीक है। तो CANCER CANCER राशि वालों, ये थी आपकी रीडिंग। उम्मीद करती हूँ अगर रीडिंग पसंद आई तो मस्त वाला लाइक चिपकाएं। अगर आप लोग हाँ कमेंट क्लेम करना चाहे तो आप कमेंट कर सकते हैं, claim this energy, thank you universe. और bracelet वगैरह ग्रोथ के लिए या हीलिंग के लिए बनवाना है, लव लाइफ में भी पंगे लगे पड़े हैं, तो डेफिनेटली अमित सर को कॉन्टैक्ट करो और अपने bracelet डिज़ाइन ज़रूर करवाओ। तो अभी के लिए इतना ही, अपना ध्यान रखना, मुस्कुराते रहना, बाय, टेक केयर, ओम साई राम।